पहला क्वेश्चन आपके सामने है, देखते हैं कि यहाँ पे क्वेश्चन हमें क्या मदद पहुंचा रहा है। लिखा है due to slippery road conditions and the slope of the narrow winding highway the car down the steep mountainous road. अब जो लोग कहते हैं सर इंग्लिश समझ नहीं आती, श्वेता क्या मतलब समझ आ रहा है यहां से, सेंटेंस को पढ़ के क्या समझ आ रहा है, किस तरह का कॉन्टेक्स्ट है? लिखा है स्लिपरी रोड कंडीशंस की वजह से, यानी रोड में फिसलन थी, and the slope of the narrow winding highway, और जो स्लोप है यानी ढलान वाली सड़क है, पतली सड़क है, वाइंडिंग हाईवे है, जैसे पहाड़ी रास्ते होते हैं घुमावदार, राइट, इतना ही लिखा हुआ है। अब इतनी सारी बातों के बाद, और ये सारा कारण है कि स्लिपरी रोड कंडीशंस की वजह से और एक नैरो वाइंडिंग हाईवे की स्लोप की वजह से the car down the steep mountainous road. Steep mountainous road का मतलब क्या है कि जो एकदम ढलान वाली पहाड़ी सड़क थी उसमें कार क्या करेगी, डिसेंट करेगी, वेंटिलेट करेगी, एजिटेट करेगी, करीन करेगी। बताओ मुझे, इसमें शब्द बहुत आसान है, करेक्ट वर्ड है ना उसका, उसका मतलब आप में से ज्यादातर लोगों को पता नहीं है। अब मैं ये महसूस कर रहा हूं कि नहीं पता है, अब हो सकता है उसके अलावा भी कुछ लोगों का मतलब ना पता हो। शब्द बिल्कुल आसान दिए, सही ऑप्शन वाला कोई है अभी तक? अभी तक किसी का ऑप्शन सही नहीं है, इतना बता दूं मैं। क्या कर रहे हो स्वर्णिका, ऋतु, आराधना, स्नेहलता? अब आप ये तो नहीं मान लियो कि सर आपने कहा हम जो मतलब आपको नहीं पता वही है, तो मुझे जो मतलब नहीं पता होगा सर मैं उसी को ऑप्शन बोल दूंगा। Babu is the first one who got it correct. यहां नाम बाबू आ रहा है, बाबू ही नाम है आपका? वेंटिलेटर सुना हुआ लग रहा है Aradhana. Sachin is correct, Neetu is correct, Riya is correct, very good. अब थोड़ा जगह हैं लोग। देखो भाई, डिसेंट जो वर्ड है ये बहुत ही बेसिक शब्द है। एक शब्द आता है असेंट, और असेंट का एग्जैक्ट ऑपोजिट होता है डिसेंट। असेंट का मतलब होता है अग्रीमेंट, सहमति, खास तौर से जो ऑफिशियल अग्रीमेंट होती है, जैसे president has given his assent to this new bill, राष्ट्रपति ने इस नए कानून को अपनी सहमति दी है। और डिसेंट का मतलब होता है डिसअग्रीमेंट, इसका मतलब होता है डिसअग्रीमेंट। तो इस वर्ड का कोई लेना देना ही नहीं है इस पर्टिकुलर सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट में। अगला वेंटिलेटेड, आजकल गाड़ियों में वेंटिलेटेड सीट्स आने लग गई हैं। वेंटिलेशन क्या होता है? वेंटिलेटर आराधना कह रही है सुना हुआ लग रहा है। अरे बहुत बेसिक शब्द है। हम कहते हैं यार कमरे में वेंटिलेशन नहीं है, यानी कमरे में कहीं से हवा नहीं आ रही, कमरे में कहीं से हवा नहीं आ रही। जो वेंटिलेटेड सीट्स होती हैं उनकी सीट्स एक्चुअली परफोरेटेड होती हैं। गाड़ियों के अंदर ना आजकल वेंटिलेटेड सीट्स का ऑप्शन होता है, जो थोड़ी महंगी गाड़ियां हैं।
थोड़ी क्या आप तो नॉर्मल गाड़ियों में भी लाद रहे हैं, वो दस दस लाख बारह लाख की गाड़ियों में भी आपको वेंटिलेटेड सीट्स मिलती हैं। तो उसमें क्या होता है कि भाई सीट्स के अंदर छोटे छोटे छेद से बने होते हैं, उन्हीं को हम परफोरेशन कहते हैं, और अंदर ऐसा मैकेनिज्म होता है कि उनके अंदर से हवा भी आ रही होती है। तो इंडिया में चलने वाली गाड़ियों के लिए या जहाँ गर्मी बहुत पड़ती जिन देशों में, वहाँ ये सीट बहुत काम की होती है, क्योंकि जब आप जून की दोपहरी में गाड़ी में बैठे होते हैं तो एसी से वैसे तो ठंडा रहता है, लेकिन पीछे पीछे आपकी पीठ जो है वो पूरी तरह से भीग जाती है, आपकी शर्ट या जो भी आपने पहना है वो गीला हो जाता है, बिकॉज लेदर सीट है और उसमें वेंटिलेशन नहीं है। परफोरेशन की वजह से अब सीट्स के अंदर से भी हवा आपको मिल रही होती है, राइट। तो आपके बैक को, आपके थाइज को, हिप्स को भी हवा मिल रही है, तो उसी को कहा जाता है वेंटिलेटेड सीट। तो वेंटिलेशन वही है, हवा का आदान प्रदान। तो वेंटिलेटेड का भी कोई लेना देना यहाँ पे नहीं है। एजिटेट बहुत ही बेसिक शब्द है। अगर आप किसी को एजिटेट कर रहे हैं तो इसका मतलब आप उसको उकसा रहे हैं, आंदोलित कर रहे हैं। इसी एजिटेट से आपके पास नाउन आता है एजिटेशन। एजिटेशन का मतलब आंदोलन। अब यहीं से कोई कह दे एजिटेटेड एम्प्लॉइज, यानी वो एम्प्लॉइज जो बड़े आंदोलित हैं, जो अपने यू नो कंपनी के मालिक के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। एजिटेटेड क्राउड, उग्र भीड़ जिसको हम कहते हैं, उग्र भीड़ धरना प्रदर्शन कर रही है वो, तो उसको एजिटेटेड क्राउड कहा जाएगा। तो वर्ब की थर्ड, वर्ब एजिटेट है, उसकी थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल हम एडजेक्टिव के तौर पे करते हैं। तो अगेन इसका भी कोई लेना देना नहीं है। तो मैंने वही कहा कि ये तीनों वर्ड तो एक बेसिक शब्द हैं। Voice of dissent, the Hindu के में आता है पूरा the voice of dissent, dissenting opinion जिसे हम कहते हैं कि everyone is entitled of dissenting opinion, यानी सभी को हक है अलग अलग तरह के विचार रखने का। तो डिसेंट, वेंटिलेटेड और एजिटेटेड नॉर्मल शब्द हैं, मतलब जो आपको पढ़ने सुनने देखने में, हिंदी बोलने में भी इस्तेमाल हो जाते हैं। जैसे मैंने कहा ventilated seat, agitated crowd, you know, dissent. Careen आपके लिए नया शब्द था और यही यहां पे करेक्ट ऑप्शन था। करीन का मतलब क्या है कि जब गाड़ी आपकी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए, बहुत तेजी से गाड़ी नीचे जाए और आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए, तो वो वाला कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे है कि भाई फिसलन से भरी भरी रोड है, वाइंडिंग नैरो हाईवे है, बारिश भी, बारिश है तभी तो स्लिपरी कंडीशंस हैं, माउंटेनस रोड है, तो ऐसे में कार जो हो गई वो आउट ऑफ कंट्रोल हो गई। तो करीन का मतलब खास तौर से गाड़ियों के लिए भी इसका इस्तेमाल आपको बहुत देखने को मिलता है। इसके लिए वियर शब्द भी आता है, V double E R, right. तो कोई भी चीज जब अनकंट्रोल्ड वे में मूव करती है तो उसे हम क्या कहते हैं, careen, moving in uncontrolled way. बहुत तेजी से वो आपके, भाई कोई भी चीज जब अनकंट्रोल होती तो तेजी से ही होती, बहुत स्विफ्ट मैनर में होती है, तो वो यहाँ पे करेक्ट वर्ड है। तो यही मैंने आपसे कहा था कि हर एक क्वेश्चन के साथ आपकी वोकेबलरी का भी ज्ञान यहाँ पे बढ़ेगा।